ओम शान्ति आज 10 मार्श 2022 के बाबा के अनमोल मधुर महावा की सुनेगे और आज की मुली में बाबा हम बच्चों को श्रीमत का कदर करना सिखाते हैं बाबा कहे यथार्कृती श्रीमत पर कौन चल सकता है जो बाबा को अपना सारे दिन का पोता मिल देते हैं फिर बाबा से राई करते हैं कि बाबा इस हालत में हम क्या करे तो बाबा जो श्रीमत देते हैं फिर उसमें अपनी मन मत मिक्स नहीं करनी है बाबा कहे बहुत संभल कर चलना है श्रीमत पर भी क्योंकि इसी श्रीमत पर चलने से हम स्रेश्ट गती को प्राक्ट कर सकते हैं साथी साथ बाबा कहे श्रीमत पर चलते हुए भी नम्रचित, निर्माणचित या निर अहंकारी जरूर होना है तभी बाबा कहे तुम्हारी स्रेष्ट गती होगी तो सुनते हैं बाबा के मधुर महावाकित ओम शांती, मीठे बच्चे, भगवान जिसे सारी दुनिया याद करती है वह तुम्हारे सनमुख बैठा है तुम ऐसे बाब से पूरा वर्षा ले लो भूलो मत, बाबा को भूलना नहीं है आज की मुर्ली से प्रश्ण है बाब की श्रीमत पर यथार्थ चलने की शक्ती किन बच्चों में रहती है कौन यथार्थ चल सकता है उत्तर है जो अपना सच्चा सच्चा पोतामेल बाब को सुना कर हर कदम पर बाब से राई लेते हैं बाब से राई ली तो उस पर चलने की शक्ती भी मिल जाती है बाब बच्चों को श्रीमत देते हैं क्या श्रीमत देते हैं? बच्चे उस कमाई के पीछे यह कमाई मिस नहीं करो क्योंकि वपाई पैसे की सारी कमाई खत्म होने वाली है हर बात में श्रीमत लेते बहुत खबरदार रहो संभल कर चलना है अपनी मत नहीं चलानी है आज की मुडली से पहले गीत बजा है छोड़ भी दे आकाश सिंहासन इस धर्ती पर आजाओ ने ओम शान्ती बच्चे सनमुख बैठे है किसके सनमुख बैठे है तावक कहे बेहत के बाप और दादा के यह बड़ी वंडरफुल चीज है बेहत का बाप कौन है परंपिता परमात्मा और फिर बेहत का दादा प्रजापिता प्रमा दोनों सनमुख बैठे है किसके बच्चों के तो यह जैसे ईश्वरिय कुटूंब परिवार बैठा है और बेहत का बाप बैठ बच्चों को पढ़ा रहे है अत्वा सहज राजियोग सिखला रहे है यह बुद्धी में रहे तो अपार खुशी का पारा भी चड़े गीत भी ऐसे कहते हैं कि बाबा आओ इस समय बहुत दुख है आवान करते रहते हैं और यहां तुम्हारे सवन्मुक बैठा है दुनिया में मनुष्य गीत गाते हुए भगवान का आवाहन करते रहते हैं और यहां बाबा हम बच्चों के सन्मुक बैठे हैं तुम जानते हो बेहत का बाब इस दादा द्वारा हमको पढ़ा रहे हैं बच्चों में भी नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार बुद्धी में निश्चे हैं निश्चे नंबरवार हैं एक जैसा निश्चे अरेकुर्णे यान एक जैसा हैं लेकिन बाबा कहें बच्चों में भी नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार बुद्धी में निश्चे हैं बैरिस्ट्री पढ़ते हैं तो जरूर निश्चरी होगा न यह हमको बैरिस्ट्री पढ़ाते हैं जो पढ़ाने वाले हैं उसमें निश्चरी होगा कि यह हमको बैरिस्ट्री पढ़ाते हैं फलाना सर्जन हमको सरजरी सिखा रहे हैं, तावके ये दुनिया में निश्य होता है, कि यह हमको बैरिस्ट्री पढ़ाते हैं, फलाना सर्जन हमको सरजरी सिखला रहे हैं, यह ऐसी वंडरफुल चीज है, कि अभी-भी कहते हैं, हमको पक्का निश्य है, बेहत का बाप निराकार हमको पढ़ाते हैं राजियोग सिखलाते हैं अभी अभी कहां बाहर दूर गए तो निश्चे टूट पड़ता है बाबा को ये वंडर लगता अभी अभी कहते हैं हमें पक्का निश्चे एक और अभी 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 बाहर दूर गए तो निश्चे टू क्या कहते हैं बच्चे अब अच्छी रिती बाप से वर्सा लेने का पुर्शार करो समझते भी है फिर सेकंड में भूल जाते हैं तुम बेहत के बाप के सन्मुख बैठे हो और श्रीमत पर चलना होता है कदम कदम पर लेकिन चलेंगे वही जिनका सारा समाचार बाप को मालु बच्चों की रहनी करनी आदी का पूरा समाचार बाप के पास आना चाहिए तो बाप को भी मालुम पड़े और उस रिती फिर समय प्रती समय राई देते रहे कदम कदम पर श्रीमत लेनी पड़े यह है गौड फाधरली युनिवर्सिटी इसमें अच्छी रिती पढ़ना ह है ऐसे नहीं आज पढ़ा फिर कब कोई काम पढ़ा तो पढ़ाई मिस कर दी वह सब काम है पाई पैसे के कुछ भी हो जाए बाबा कहें पढ़ाई मिस नहीं करने चाहिए इस दुनिया में मनुष्य जो भी कमाई करते हैं वह कोई रहने वाली नहीं है सब खत्म हो जाने वाली है बाब कमाते हैं किसके लिए बच्चों के लिए समझते हैं पुत्र पोत्रे पर पोत्रे खाते रहेंगे फिर बच्चा जब बाब बनेंगे तो वह अपने बच्चों के लिए कोशिश करेंगे अब तो विनाश सामने खड़ा है तो बाब को जब बच्चों के पोता मिल का मालूम पड़े, तब तो मत दे, कदम कदम पर पूछना पड़ता है, ऐसे नहीं, बाबा कहीं, बच्चों को कदम कदम पर राई लेनी चाहिए, पूछना चाहिए, ऐसे नहीं, कोई विकर्म हो जाए, यह है बेहत का घर, बाप ऐसे बैट समझाते हैं, जैसे एको बगु, खद के घर में लौकिक बाप समझाते हैं, जैसे एक एको बाबा पर्सनल समझा रहे हैं, सम बच्चे जानते हैं, हम ब्राम्मर हैं, कोई से पूछो भगवान तुम्हारा क्या लगता है, तो कहेंगे, वह तु सब का बाप है फिर पूछो, वह कहा रहते हैं, तो कह देंगे सर्वग्यापी है, बेहत के बाप को नहीं जानते, तुम बच्चे अभी बाप को यथार्थरिती जानते हो, तो तुम्हें दैवी मत पर चलना है, बाप आये हैं देवी देवता बनाने के लिए, कदम कदम श्रीमत पर चलना पड़े, पंडे लोग यात्रा पर ले जाते हैं, तो खबरदार करते रहते हैं, कहते हैं संभल कर चलो, ऐसे भी बहुत है, जो तिर्थो आदि को नहीं मानते हैं, जाते भी नहीं मानते भी नहीं, तिर्थ माना भक्ति, तिर्थ को ना माना, गोया भक्ति को ही नहीं माना, भगवान की खोज करते रहते हैं बहुत भावना रखते हैं शिव के आगे पहुत जाते हैं गया समझते हैं बहत दीधार हो गया बस अब तो हमारी मुक्ति हो गई साक्षात्कर होने से इसमेड़ी कि हो गई परंतु मुक्ति तो कोई की होती नहीं अब बाप अच्छी रिती बैठ समझाते हैं मीठे बच्चे अब एक तो सब को बाप का परिच्ट दो इस समय सब निधन के हैं तुम भी निधन के थे, अब बाप द्वारा तुम सब कुछ समझते जाते हो, कहते हैं ना हम नीच पापी है, बला ऐसा नीच किसने बनाया, पूछो उनको कैसा नीच किसने बनाया, किसको भी मालूम नहीं है, कोई भी अपने को मुर्ख नहीं समझते है, यह ड्रामा अनादी बना हुआ है, सब को नीचे जाना ही है, ब्रश्टाचारी बनना ही है, तो यह ख्याल करना चाहिए, कि हम भगवान की फैमली है, भगवान हमारा बाप है, तो चरूर हम विश्व के मालिक होने चाहिए, फिर हमारी ऐसी दुर्गती क्यों हुई है, यह किस की भी बुद्धी नहीं चलती है, कि दुर्गती कैसे हुई किसने की, एक तरफ कहते हैं, परमात्म सर्व्यापी है, दूसरे तरफ कहते हैं, शान्ती कैसे स्थापन हो, मूंज पड़े हैं, कन्फ्यूज है को, कॉन्फरेंस करते रहते हैं, समझाने से भी समझती नहीं है, उन्हों को समझना है अंद में, ऐसे विद्वानों को भी बाबा कहे अंद में समझना है, तुम बच्चों को योग में रहकर करमाती बनना है, तुम ही संपूर्ण निर्विकारी थे, फिर बनना है, बाकी जो इतने धर्म है, वो सत्यूग में नहीं होंगे, जो सत्यूग में वही बहुत समय से अलग हुए है परमदाम से बाबा से बहुत समय अलग हुए है उनके लिए ही कहा जाता है सिकी लधे जो सप्कियूक से नीचे उतरे हैं उनके लिए बाबा कहे सिकि लधे आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल सुन्दर मेला तब लगा जब सत्गुरू मिला दला कौन सी आत्मा है पहले पहले परमधाम से आई यहां पाड बजाने पहले पहले आती है देवी देवसा धर्म की आत्माएं पाठ बजाने उन्हों को ही अपने धर्म में लाना होगा बाब कहते उनके लिए ही आना पड़ता है बाबा भी विशिश उनके लिए आते है जो सबसे पहले पहले अलग हुए है वो 9 लाख आत्मों के लिए, साथ में सब के लिए भी जरूर आना पड़े, क्योंकि सब को मुक्ती देनी है, अब देशा धर्म है नहीं, उनका ही सैपलिंग लगना है, कोई किस धर्म में, कोई किस धर्म में चले गए हैं, वही निकल पड़ते हैं, यह धर्म की स्थापना कित इतनी वंडरफुल है, तब तो कहते हैं, हे प्रभू तेरी श्रीमत, गती सदगती की बड़ी वंडरफुल है, जो कोई समझ न सके, देवी देवता धर्म की स्थापना कैसे होती है, इतना समय जो पतीत देह अभीमानी बन पड़े हैं, उनके लिए फिर देही अभीमानी ब इसमें महनत लगती है, गड़ी गड़ी बूल जाते हैं, बाबा कहते हैं, उठते बैठते मुझे याद करो, विकर्म का बोजा तुम्हारे उपर बहुत है, सुख भी तुमने बहुत देखा है, दुख भी तुमने बहुत देखा है, बाबा कहें, सुख भी तुमने बहुत देखा है, दुख भी तुमने बहुत देखा है, अब फिर दुख से तुमको सुख में ले जा रहा है, तो श्रीमत पर चलना पड़े और फिर औरों को भी याद दिलाते हैं, स्रिष्टी चक्र का राज समझाना बड़ा सहज है, उनको ही त्रिकाल दर्शी कहा जाता है, स्रिष्टी चक्र के राज को समझना उसको ही कहा जाता है त्रिकाल दर्शी, बाबा ने समझाया है, बोलो भगवान के तो तुम बच्चे हो ना, लोगों को समझाओ, बोलो भगवान के तो तुम बच्चे हो ना, भगवान है स्वर्गता रचेता, तो भगवान से जरूर पहते हैं इश्वर के वारिस होने चाहिए ना इश्वर बात तुम नर्ग में क्यों पड़े हो यह तो तुम जानते हो हम पहले स्वर्ग में थे रावन ने हमको नर्ग में धकेला है रावन क्या चीज है? यह अभी कोई नहीं जानते तुम याद दिला सकते हो भारत ही प्राचीन स्वर्ग था और भारत वासी स्वर्ग के मालिक थे अभी भारत नर्ग बना है यह खेल बना हुआ है रावन राज्य और रावन राज्य आधा आधा है यही खेल है फिर उनके बीच में क्या होता है? रावन राज्य और रावन राज्य के खेल के बीच में क्या होता है? वह भी डीटेल बैट समझाते है बाबा सारा चक्र डीटेल से बैट समझाते है कोई-कोई बच्चे निश्चय बुद्धी है, जो समझते हैं, हम बाब के सामने बैठे हैं बाबा त्री ने त्री त्रिकाल दर्शी है, त्री मुर्ती है, ब्रह्मा विश्नु शंकर का भी रचयता है त्रीमूर्ती शिव के बदले त्रीमूर्ती ब्रह्मा का नाम रख दिया है अब त्रीमूर्ती का रचेता ब्रह्मा कैसे हो सकता गाते भी है ब्रह्मा द्वारा स्थापना शंकर द्वारा विनाश तो रचेता जरू कोई दूसरा होगा इतनी छोटी बात को भी कोई समझते नहीं है शिवाबा ब्रह्मा द्वारा स्वर्ग का वर्सा देंगे और क्या देंगे विश्नुपुरी कौन स्थापन करते हैं बाग विश्नुपुरी अर्थात लक्ष्मी नारायंग का राच्य स्थापन कर रहे है यह भी किसको मालूम नहीं है विश्नु का अलग चित्र बनाए उनको नर नारायंग कहते हैं और लक्ष्मी नारायंग का फिर अलग-अलग बना दिया है चित्र कैसे वंडरफुल बना हुआ है तुम बच्चों को प्रदर्शनी में समझाना होता है बाबा कहे प्रदर्शनी हो और बच्चे अपने इन अंधे में लगे रहे तो थोड़ी समझेंगे कि इसने बाबा को पहचाना है बाब समझ जाते हैं यह खुदी पूरा समझा हुआ नहीं है तब तो सर्विस पर नहीं भागते हैं नहीं तो जट सर्विस पर भागना चाहिए अंधों की लाठी नव बने तो गोया खुदी अंधे है बाबा को जानते नहीं इसको कहना थोड़ी होता है कि तुम सर्विस पर जाओ आप यह आना चाहिए बाबा हम सर्विस पर जा सकते हैं आप परमिशन दो अफर करना चाहिए बाबा जानते हैं कौन-कौन सर्विस कर सकते हैं ऐसा कोई लिखता नहीं है कि बाबा हम रेडी है मनुष्य को कोड़ी से हीरे जैसा बनाना है अगर 10, 20, 50 रुपया नहीं कमाया तो क्या हुआ बहुतो का कल्यान करना है परन्तु पूरी पहचान नहीं पोटों में कोई जानते हैं अमारे पास भी थोड़े बच्चे हैं सर्विस लिए जिनको टेलिग्राम करके बुलाना पड़ता है आप एनी कहते बाबा हम तयार है बाबा देखते हैं मनश्यतो जानवर मिसल बन पड़े है उनको देलता बनाना है तुम बच्चो को निरहंकारी बनना है फेड में तो बडी नम्रता चाईए सेंटर रिन चार्ज में बाबा कहे बड़ी नम्रता चाईए बाब कितना निरहंकारी है कोई-कोई बच्चों में बहुत अहंकार है जैसा कर्म मैं करूंगी मुझे देख और भी करेंगे उसका दंड उसकी अवस्था गिर पड़े बाबा कहे जिसमें अहंकार है तो समझ लेना चाहिए जैसा कर्म मैं करूंगी मुझे देख और भी करेंगे और उसका डंड उनकी अवस्था गिर पड़ेगी बाबा कहते बच्चे तुम्हें सब कुछ अपने हाथ से करना है बाबा कैसे साधारन रिती से पढ़ाते हैं मनुश्य तो समझते हैं वो सर्वशक्ती मान है क्या नहीं कर सकते हैं परंत बाबा कहते हैं मुझे तो सर्वंट बनकर आना पड़ता है कहते भी है ये ग्यान के सागर पतीत पावन आओ सुख के सागर आओ आकर हम पतीतों को पावन बनाओ बाब को आकर ऐसी सर्विस करनी पड़ती है कहां आकर रहना पड़ता है कैसे कैसे विगन पढ़ते हैं लाखा भवन को आग लगाते थे सभी प्रैक्टिकल में हो रहा है बाबा तो सारे पाठ को जानते हैं हम नहीं जानते प्रमा बाबा क्या कहते शुबाबा तो सारे पाठ को जानते हैं हम नहीं जानते बाब कहते मुझे आना पड़ता है भगवान खुद कहते हैं मुझे गाली खानी पड़ती है सबसे जास्ती गाली मैं ही खाता जे बाबा क्या कहते हैं सबसे जास्ती गाली मैं ही खाता हूं बक्ती मार्ग में भी गाली देते हैं तीन पैर पृत्विके भी नहीं मिलते, फिर भी कितना निरहंकारी पन से पाठ बजा रहे हैं। मम्मा बाबा बच्चों को सिखलाने के लिए सब कुछ करते हैं। आतार में बाबा मम्मा ने सब कुछ किया, कितना नीचे उतरना पड़ता है, पतीतों को पावन बनाना है, मूद बलिती कपड़ों को धोना है, तो धोबी भी है, सुनार भी है, सब को गला गला कर सच्चा सोना बनाते हैं। अच्छा, मिठे मिठे सिखिलते बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याप प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम सब रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को याप प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया आज की मुर्ली से धार्णा के लिए मुख्यसार है पहली पॉइंट बाप समान निरहंकारी नम्रचित बनना है अपनी सेवा अपने हाथ से करनी है किसी भी बात में अहंकार नहीं दिखाना है दूसरी पॉइंट सर्विस के लिए सदा तयार रहना है सर्विस के लिए स्वयम को आपी ओफर करना है कौड़ी जैसे मनुष्य को हीरे जैसा बनाने की सेवा करने है आज का बाप दादा का मधूर वर्दान हम बच्चों के प्रती है संपन ताके आधार पर संतुष्ट ताका अनुभव करने वाले सदा त्रिप्त आत्मा भव संपन ताके आधार पर संतुष्ट ताका अनुभव करने वाले सदा त्रिप्त आत्मा भव जो सदा भरपूर वा संपन रहते हैं वे त्रिप्त होते हैं चाहे कोई कितना भी असंतुष्ट करने की परिस्थितियां उनके आगे लाएं लेकिन संपन त्रिप्त आत्मा असंतुष्ट करने वाले को भी संतुष्ट ताका गुण सहीयों के रूप में देंगी ऐसी आत्मा ही रहम दिल बन शुब भागना और शुब कामना द्वारा उनको भी परिवर्तन करने का प्रैस्थित करेगी रूहानी रॉयल आत्मा का यही स्रेश्ट कर्म है आज का स्लोगन है याद और सेवा का डबल लौक लगाओ तो माया आ नहीं सकेगी याद और सेवा का डबल लौक लगाओ तो माया आ नहीं सकेगी अच्चा ओम शाणी अच्चा टाओ बलानी और सेवानी और सेवानी लौक लगाओ ़िए टूए माया आत्मा का लगाओ रुगा है झाल झाल